नमस्कार, मैं मीरा आप सभी का अपने YouTube channel प्रेरणादायक आध्यात्मिक कहानियों में स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक sufi kahani सुनाने जा रही हूँ। तो कहानी कुछ इस प्रकार से है। पुराने समय में नजरान शहर के पास एक सूफी फकीर रहते थे। वे बहुत बड़े गायक थे और बहुत सारे वाद्य यंत्रों पर भी उनकी अच्छी पकड़ थी। वे तो प्रभु भक्ति में लीन होकर नाच गाने में ही मस्त रहते थे। हर सांझ उनके यहाँ सूफियों की बड़ी महफिल जमती थी। उनके सत्संग के लिए लोग दूर दूर से आते थे। उनकी ख्याति तो नजरान शहर के बादशाह तक पहुंच गई। बादशाह ने एक बार अपने महल में एक संगीत समारोह का आयोजन करवाया तो उन्होंने उस सूफी फकीर को भी वहां पर आमंत्रित किया। निश्चित तिथि पर समारोह प्रारंभ हुआ। बादशाह ने अपनी सभी बेगमों और अन्य स्त्रियों के बैठने के लिए एक अलग से मंच बनवाया, जिसके सामने नीले रंग के पर्दे लगे हुए थे। समारोह प्रारंभ होने पर सूफी फकीर ने भी अपनी कव्वाली, अपना संगीत प्रारंभ किया। जहां बैठकर सूफी फकीर कव्वाली गा रहे थे, वह जगह स्त्रियों के मंच के बिल्कुल सामने थी। जैसे जैसे महफिल जमने लगी, सूफी फकीर तो अपनी रो में आ गई। उनकी कव्वाली के बोल कुछ इस तरह से थे। नीला पर्दा तो हटा, जरा मुखड़ा तो दिखा। वो तो गाते गाते मस्त हो गई। उन्हें तो उस नीले पर्दे वाले की याद आ गई, परमात्मा की याद आ गई, जो नीले पर्दे के पीछे है, उस नीले आसमान के पीछे है। उनकी तो धुन बंध गई और वे बार बार इन्हीं पंक्तियों को दोहराते रहे कि जरा नीला पर्दा तो हटा, जरा मुखड़ा तो दिखा। बादशाह को कहाँ उस नीले पर्दे वाले की सुध थी। उन्हें तो नीले पर्दे के पीछे केवल स्त्रियां ही दिखाई पड़ रही थी। उनकी तो आसक्ति ही वहां थी। इस संसार में जिसकी जहां आसक्ति होती है वो वही देख लेता है। यह संसार तो हमारे मन का, आसक्तियों का, हमारी इच्छाओं का प्रतिबिंब मात्र ही तो है। तो ये बादशाह को यह बात कुछ अच्छी नहीं लगी। उन्हें लगा कि यह जो सूफी फकीर है, यह तो उनकी बेगमों और अन्य स्त्रियों को नीला पर्दा हटाकर मुखड़ा दिखाने की बात कर रहा है। जैसे जैसे सूफी फकीर इन पंक्तियों को दोहराते रहे, बादशाह को उन पर क्रोध आने लगा। क्रोध में आकर बादशाह ने तो अपनी तलवार खींच ली और कहा कि मुखड़ा देखेगा, पर्दा हटाकर मुखड़ा देखेगा। बादशाह के इतना क्रोध करने पर भी सूफी फकीर को थोड़ा सा भी भय नहीं लगा और वे मंद मंद मुस्कुराने लगे।
इस पर बादशाह ने सूफी फकीर को कहा कि बड़े बदतमीज मालूम पड़ते हो, अभी भी हंसे ही जा रहे हो। तो सूफी फकीर ने कहा कि हुजूर, मैं तो उस नीले पर्दे वाले परवरदिगार की बात कर रहा हूँ, आप कहाँ अटके हैं? सब व्यक्ति की आसक्तियों की बात है। आज के लिए बस इतना ही।